Hello friends, welcome back to our channel subscribe for stocks. आज हम क्विकली बात करेंगे फिर से तीन बेहतरीन STOCKS के बारे में जिन्होंने फिर से एक ब्रेकआउट दिया है और uh, जहां पर कि बहुत ही अच्छी एक वॉल्यूम प्लस प्राइस एक्शन हुआ है। हम इस तरह के ही ज़बरदस्त एक ट्रेडिंग के आइडियाज़ ऑलमोस्ट डेली अपने चैनल पर देते हैं। जहां भी मुझे अपॉर्चुनिटी दिखती है, always keep on sharing these kind of ideas with all of you. And आप सभी ने देखा होगा कल भी मैंने एक शॉर्ट वीडियो बना के डाला था जो कि था ट्यूब इन्वेस्टमेंट के ऊपर। ट्यूब इन्वेस्टमेंट में बहुत ही एक ज़बरदस्त ब्रेकआउट है और अभी जिस लेवल पे ये चल रहा है बहुत ही अच्छा लेवल है और वहाँ पर आप लेने के बारे में सोच सकते हैं। हालांकि आज मैंने भी उसमें पोजीशन बनाई है। तो ये एक डिस्क्लेमर हो गया कि इस तरह की पोजीशंस मैं भी बनाता रहता हूँ। जब भी मैं किसी पोजीशन से एग्जिट होता हूँ वो भी मैं आपसे शेयर करता हूँ ज़्यादातर टाइम पर। बट आप अपने फाइनेंशियल एडवाइसर से ज़रूर सलाह लीजिए before you take any position और you want to buy any stocks recommended और discussed on my channel. So आपने देखा होगा काफ़ी अच्छा आपका पैसा बना है ट्यूब इन्वेस्टमेंट में, आपका काफ़ी अच्छा पैसा बना है आर एच आई मैग्नेसिटा में, आपका काफ़ी अच्छा पैसा बना है असाही इंडिया में, आपका काफ़ी अच्छा पैसा बना है हाईटेक गियर्स में, आपका काफ़ी अच्छा पैसा बना है मोंटी कार्लो में। और not only this but PSP projects अब एक कगार पे आ चुका है जहां पर कि उसने ब्रेकआउट देना था और वो ब्रेकआउट भी आ चुका है। लिंडे में काफ़ी अच्छा पैसा बना होगा आपका, जी एन ए एक्सेल में, I T C, ऐसे बेहतरीन STOCKS इस चैनल पर डिस, डिस्कस हुए थे in last few days and few weeks. अब आज की हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। आज भी मेरे को कुछ STOCKS पसंद आ रहे हैं इस पर्टिकुलर दिन पर जो आप अपने रडार पर कल के लिए रख सकते हैं। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आप मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। तो आज का जो पहला स्टॉक आपके सामने है वो है poonawala Fincorp. poonawala Fincorp जो है वो बहुत ही बेहतरीन कंपनी है, आप सभी को पता होगा। अभी आज इसने एक बहुत ही अच्छा एक डेली के चार्ट पर ब्रेकआउट दिया है जो दिया है ऑलमोस्ट 248 रुपीज़। 248 पे जो इसने ब्रेकआउट दिया है वो इसने अपने 20, 50, 100 एंड 200 सभी अपने मूविंग एवरेजेस के ऊपर जाकर बंद दिया है। तो 200 डीएमए से तो ऊपर चल ही रहा था, बट आज इसने दो अपने 20 डीएमए से, 50 डीएमए से एंड 100 डीएमए से उन तीनों के ऊपर जाकर क्लोजिंग दी है और अभी के अभी इसको अपने रडार पर रख सकते हैं और लेने के बारे में सोच सकते हैं। एक और चीज़ है, ये जो तेज़ी हुई है ये तेज़ी ऐसे ही नहीं हुई है, वॉल्यूम का भी जमावड़ा है। और आप अगर देखेंगे तो आरएसआई भी अच्छे लेवल पर आ गया है जो कि है 56.8।
इसके अलावा आप देखेंगे एम पर भी पॉजिटिव क्रॉसओवर्स हो, हो रहे हैं और इसने बहुत ही एक अच्छा बेस बनाकर यहाँ पर एक अपना बेस बनाकर इसने ऊपर चलना शुरू किया है। अगर आपको मैं दिखाऊं कहाँ पर एग्जैक्टली बेस बनाया है इसने, तो ये एक इसने बहुत ही बढ़िया 216 215 रुपए के आसपास का ये बहुत ही अच्छा बेस बनाया है, जो आप देख सकते हैं कि पहला बेस ये हो गया, दूसरा, तीसरा, चौथा, और यहाँ से अब ये चलना शुरू हुआ है। तो अभी बहुत ज़्यादा चला नहीं है। एडवांटेज ये है कि ज़्यादा चलने के बाद अगर आप लेते हैं स्टॉक तो थोड़ा सा आपको ख़तरा रहता है, रिस्क रहता है, तो इसलिए अभी इसमें आप पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। पहला टारगेट क्या है, अगर आप 248 के आसपास लेते हैं, पहला टारगेट जो मुझे दिखता है वो दिखता है ऑलमोस्ट इसका तीन सौ रुपये, तीन सौ क्रॉस होता है तो इसका फिर तीन सौ चालीस रुपये के आसपास का भी नेक्स्ट पड़ाव दिखता है। तो ये हमारा आज का पहला स्टॉक है, बहुत ही ज़बरदस्त है। और स्टॉप लॉस क्या है, स्टॉप लॉस जैसे मैं बताता हूँ, स्टॉप लॉस काफ़ी नज़दीक है इसका। स्टॉप लॉस आप इसको लगा के चलिए दो सौ पैंतीस रुपये के आसपास, तो दो सौ पैंतीस स्टॉप लॉस। पहला टारगेट, टारगेट फर्स्ट अगर बात करते हैं तो फर्स्ट टारगेट आता है इसका थ्री हंड्रेड रुपीज़, तो अच्छा खासा रिस्क रिवॉर्ड है। और टारगेट टू जो है इसका वो है थ्री फोर्टी रुपीज़। थ्री फोर्टी निकल जाए तो फिर इसका ब्लू स्काई टेरिटरी में ये चलना शुरू हो जाएगा और वहाँ से आपको बहुत ही अच्छा रिटर्न मिल सकता है। तो ये पहला स्टॉक है, अपने रडार पर बनाकर रख सकते हैं। अगर आपको अभी तक मेरी वीडियो पसंद आ रही हो तो बेल आइकन दबा दीजिए और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपके पास अभी तक Demat Account नहीं है तो Demat Account डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एंजल वन का लिंक दे देता हूँ मैं, उसमें उसके थ्रू अगर आप खुलवाते हैं अपना Demat Account तो आपको दो फ़ायदे होंगे। पहला फ़ायदा ये कि आपको डिलीवरी चार्ज ज़ीरो रहेगा और आप मेरे को डायरेक्टली रीच आउट भी कर सकते हैं। Let's quickly talk about the second stock of the day. दूसरा स्टॉक भी ऐसा ही ज़बरदस्त एक स्टॉक है जहां पर कि इसने अपने 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को क्रॉस करके बंद दिया है। Not only 200 day exponential moving average but इसने अपने 20 day, 50 day and and two hundred day exponential moving average को क्रॉस करके क्लोजिंग दी है। इसके अगर आप देखेंगे तो इसका 62.8 जो है इसका 20 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है, अगर 66.5 इसका 100 डे मूविंग एवरेज है और 66.68 इसका 200 डे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है। तीनों ही एवरेजेस के ऊपर इसने क्लोजिंग दी है। अभी आपका इसका नेक्स्ट हर्डल क्या दिखता है? नेक्स्ट हर्डल दिखता है 69.50। ये इसका एक रेजिस्टेंस की तरह काम करेगा, आर वन बोल सकते हैं, ये इसका रेजिस्टेंस है। अगर इसके ऊपर जाकर ये बंद देता है डेली के चार्ट पर, उसके बाद आप पोजीशन बनाइएगा इसमें, और ये ध्यान रखिएगा इसके ऊपर अगर आप पोजीशन बनाते हैं तो कहाँ तक जा सकता है, तो ये एट्टी रुपीज़ का टारगेट आपको अनफोल्ड हो जाएगा। तो ऑलमोस्ट आपको बारह पंद्रह परसेंट का रिटर्न इसमें इजीली मिल जाएगा। और अगर वो 80 क्रॉस कर जाता है तो 90 रुपीज़ का नेक्स्ट पड़ाव है। तो texmo Pipes जो है वो भी बहुत अच्छा दिखता है मुझे, और अगर इसके जो स्टॉप लॉस है या इसका जो सपोर्ट लेवल है वो काफ़ी अच्छा सपोर्ट लेवल है, बासठ रुपये से लेके छियासठ सड़सठ रुपये के आसपास। ये बहुत ही अच्छा सपोर्ट जोन है इसका, और बहुत बढ़िया इसमें भी बुलिश क्रॉसओवर्स हैं। और अगर आप इसमें भी देखते हैं तो आर एस आई भी 58.63 के आसपास है, जो कि बहुत ही अच्छा नंबर है और दर्शाता है कि ये मोमेंटम जारी रह सकता है आने वाले टाइम में। इसमें भी अगर आप देखेंगे तो एक और चीज़ है, इसमें भी वॉल्यूम का भी ब्रेकआउट आया है आज। अगर आप एवरेज वॉल्यूम देखते हैं तो एक लाख बावन हज़ार की वॉल्यूम होती है, जबकि आज ऑलमोस्ट तीन लाख सतासी हज़ार का वॉल्यूम हुआ है। तो ऑलमोस्ट दुगना से ज़्यादा वॉल्यूम इसमें भी आज हुआ है। तो एक बम्प अप आया है वॉल्यूम का भी, तो वॉल्यूम भी सपोर्ट करता है इस पर्टिकुलर स्टॉक को। Let's talk about the third stock of the day. ये एक स्टॉक है जो है surya Roshni का। surya Roshni के डेली के चार्ट पर अगर आप देखते हैं तो एक ज़बरदस्त आपको वॉल्यूम बार दिखता है, बहुत ही बेहतरीन। अभी तक आप देखेंगे बहुत ही आ, कम वॉल्यूम से ये गिर रहा था और जब चढ़ा है तो बहुत ही ज़बरदस्त वॉल्यूम के साथ चढ़ा है। अगर इसका आप एक और इंटरेस्टिंग चीज़ देखेंगे कि आपको अगर एक ट्रेंड लाइन जो है, ये एक ट्रेंड लाइन है जो मैंने आपको ब्लू कलर से दिखाई है, इसका आज ऑलमोस्ट ब्रेकआउट दे दिया है। तो आप कल थोड़ा सा वेट कीजिए, अगर ये आ, चलना शुरू होता है और तीन सौ सतासी रुपये के ऊपर जाना शुरू होता है तो आप इसमें एक पोजीशन बना सकते हैं। 420 का पहला पड़ाव और 450 एक इसका रेजिस्टेंस है। तो आपको तीन सौ सतासी के ऊपर पोजीशन बनानी है, 450 का आप एक पहला पड़ाव ले सकते हैं और उसके बाद ये अच्छा खासा 500 से लेके साढ़े पाँच सौ रुपये तक का भी चाल दिखा सकता है, 600 रुपये तक की भी ये चाल बहुत अच्छे से दिखा सकता है। हालांकि जो रेजिस्टेंसेस हैं वो रेजिस्टेंसेस हैं 420, जो रेजिस्टेंस है 420 एंड 450, ये रेजिस्टेंस बोलेंगे या फिर ये टारगेट भी बोल सकते हैं आप इसका। तो टारगेट हो गए 420 और 450 रुपये, तीन सौ सतासी के ऊपर इसमें आप पोजीशन बनाने के बारे में सोच सकते हैं। ये आज के तीसरा स्टॉक हो गया है और इसी तरह की इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you so much for watching this video. Will see you in the next video.